अब ये दंड भषक एक लाइन है एक लाइन है व्यायांतन पत्थर की हो मांस पेस्टियां दोहे के भूई दंड अब है नस नस में हो लहर आग की तभी जवानी पाती जै दंड भषक से हमारी मांस पेस्टियां मजबूत होती है वैस्टियानिकों ने भी इसके दिखर दिया है कि मांस को किसना हिलाया जाए उतना ही वो विस्कार को प्राफ्ट होता है उतना ही मजबूत बनता है तो यह सार्स दंड तालियों के वाज है सालियों में अकंजूसी नहीं हो तो कितनी दूर से प्रमचारिया हैं आपके वीच में तो सालियों की कंजूसी मत करो प्रमचारी हनुमान था बंका जिसने ठोक दई थी लंका बैठा रावन का पज़वार दई अंगत में ठोटी है रामुति दंड व्यायां के बल पर हनुमान जी ने लंका में जाकर के लंका को आंग लगा दी अकेला अंगत हनुमान की सभाव में गया और उसने पूरे जब रावन ने कहा कि गिरफतार करो इसको पकड़ लो इसको मेरा की ज़्यादा बात मारता है तो अंगत ने कह दिया कि अगर तुम्हारे में से कोई मेरा पैर उठा करके दिखा दे अपना पैर जमा दिया तो बै यह एक चीज अनुखी है तो यह ब्रिंचारी है सरफ दंड यह सरफ दंड यह सरफ दंड तरी बलवीर जी खटाना वाले पांसतो रुपे दे रहे आपका बहुत बहुत धन्यवाद प्रम्पिता प्रमात्मा आपके परिवार में बंदाने के दिख्टी करता है पांसतो रुपे प्रधान हरिस हरिस कोई